तो भाई यार मैं आ चुका हूँ एक और मज़ेदार गेम प्ले वीडियो लेकर के, और पैरासूट खुल गया लोल, मैं डायरेक्ट नीचे गिर गया भाई। डैमेज भी मिल गया अच्छा खासा। दासा करेक्टर लगाया होता तो बच जाता मैं। चलो कोई बात नहीं, के करेक्टर है, हीलिंग्स तो कवर हो ही जाएगा। और यहाँ पे एक गन मिली मेरे को, और I think यहाँ पे एक दो बंदे तो उतरे हैं। जब तक उनको खोजूंगा तब तक भाई लूट कर लेते हैं अपन, लास्ट में तो वो लोग कहीं ना कहीं आसपास में दिख ही जाएंगे। चलो भाई हम लोग लूट कर लिए यहाँ पे, और यहाँ पे फाइट चल रही है, दो बंदे आपस में फाइट कर रहे हैं। ये देखो एक बंदा छोड़ के भाग रहा है लोल, लग रहा है ये उसकी वाइफ थी। अपने वाइफ के ऊपर हाथ उठाते हो बदतमीज आदमी, रुको रुको निकलो पहली फुर्सत में। यार ये क्या कर रहे थे, दोनों आपस में लड़ाई कर रहे थे या कुछ गड़बड़ हो रहा था। तो भाई दोनों को मैंने यहाँ पे किल कर दिया, क्योंकि लड़की बहुत गुस्से में भाग रही थी ना वहाँ पे। तो भाई आगे चलते हैं डायरेक्ट, यहाँ पे अब बंदे मिलेंगे नहीं हम लोग को। तो यहाँ पे जिप्सी लेकर के मैं जा रहा हूँ, सैया सुपरस्टार। अरे कौन सा गाना था, चलावे जिप्सी चलावे। अरे एक और जिप्सी वाला आ गया भाई। अरे अरे रुको, अरे रुको भाई, अरे हवा में ही ये किल हो गया लोल। कुछ ज्यादा गुंडा बन रहा था ये, हवा में उड़ रहा था। बताओ, पंछी बनूं उड़ता फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ पावन के चमन में। भाई देखो मेरे को गाना वाना आता नहीं है, लेकिन इसके पास से ये वाला भैया मस्त वाला ये मिल गया, इसका की। अब इसका की मिला है तो लूट तो करेंगे। और ये भी पता नहीं कहाँ से एंट्री कर गया यार लूट करने के लिए। क्या बेटे लूट करने आए हो, पहले निकलो पहली फुर्सत में, गेट खोले हम और लूट करो तुम। वाह, लग रहा है ये उसका टीममेट ही था, लेकिन ये फाइट क्यों नहीं किया उस टाइम पे यार। MP5 की भाई लेवल 3 की गन नहीं है इसके अंदर, लेवल 2 की ही पड़ी है। इधर देखो इधर क्या है, ये क्या लेवल 3 का है यार, शो ही नहीं कर रहा मेरे तो इसमें। शॉटगन तो शो कर रहा था, ये भी नहीं शो कर रहा भाई। शो कराएगा तभी तो उठाऊंगा। ये देखो इधर वाली गन शो कर रही है, इसको ले ले क्या? नहीं इसको नहीं लेना यार, यार मेरे को ये वाली चाहिए सेंटर में जो है, क्योंकि ये अपग्रेडेड है। चलो मिल गया, दोनों ही लेवल 2 के अपग्रेडेड है। लेवल 3 का अपग्रेड कर देते तो कुछ तुम घट जाते क्या। चलो भाई अब अच्छा खासा मेरे पास गन भी हो चुका है। अब बस बंदे चाहिए, बंदे कहाँ हो सकते हैं? झूला झूलते हुए आगे चलूँ या फिर इधर चलूँ? कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता नहीं। ये वाली गाड़ी नहीं चलाएंगे भाई, बहुत शोर करता है ये गाड़ी। आसपास में अगर मैं बात बंदे रहेंगे ना तो उनको पहले से पता चल जाएगा। मेरे को लग रहा है पीक पे जाना पड़ेगा, यहाँ पे बंदे आसपास में दिख नहीं रहे हैं। झूला झूलते हुए चलेंगे हम लोग। तो चलो भाई ये मैं झूले पे आ चुका हूँ। ये मस्त मैं हवाई की ऊंचाइयों में, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा, लेकिन चारों तरफ बंदे होते तो मज़ा आ जाता। और ये सामने एक बंदा दिखा मेरे को, यहीं पे मैं भाई उतर गया। चलो इसको नॉक करते हैं पहले। ये बॉट लग रहा है भाई, बॉट के चक्कर में मैं उतनी हवा में से उतर गया, बताओ। खैर कोई बात नहीं, किल तो किल होता है, चाहे बॉट का हो चाहे नॉर्मल बंदे का हो, किल तो मिला मेरे को मस्त वाला। इसके पास ठीक ठाक ही लूट थी।
अब मैं देखूं मेरे बैग में भाई क्या क्या है, फालतू चीज़ें बहुत ज़्यादा अट गई है, इनको निकालना पड़ेगा भाई। ग्लूवॉल काफ़ी ज़्यादा मैंने रखा है, चलो अच्छी बात है क्योंकि ग्लूवॉल का लास्ट में काम पड़ेगा। फालतू चीज़ें निकालूं नहीं तो फिर बुलेट्स की दिक्कत हो जाएगी। AR की 2 गोलियां निकाल दिया क्योंकि MP5 की गोलियां नहीं है मेरे पास, और MP5 close range में भाई 150 गोलियाँ हो गई। क्लोज रेंज में MP5 का ही सबसे ज़्यादा काम होता है। रिपेयर किट उठा लेते हैं, वेस्ट डैमेज हो जाएगा तो कम से कम वेस्ट को तो हम लोग रिपेयर कर लेंगे। अब मेरे को ऐसा लग रहा है कि पीक पे बंदे हो सकते हैं, चलो देखते हैं तब पता चलेगा है कि नहीं। पंछी बनूं उड़ता फिरूं मस्त गगन में। यार झूला से आता तो कितना अच्छा रहता, पैर दौड़ दौड़ के आया, पैर दर्द करने लगा मेरा। और यहाँ पे भाई बंदा है, गाड़ी चला रहा है। अरे रुक जा भाई, गाड़ी चला रहा है। अबे रुक, अबे रुक यार, ये गाड़ी घुमा रहा है, ये मेरे पास आएगा क्या? नहीं मेरे पास मत आना। अरे ये मेरी तरफ ही आ रहा है। अरे अरे भैया चढ़ाओगे क्या मेरे ऊपर? देखो इसका दिमाग तो देखो, मेरे पर चढ़ाने की कोशिश कर रहा है। चल बेटे निकल पहली फुर्सत में, आइंदा से गाड़ी चलाने से पहले 7 बार पूछ रहा मेरे से। भाई ये बंदा पीरो है। अरे डैमेज दिया तगड़ा वाला, लेकिन हमारा तुम्हारा डैमेज हमारा कुछ ना उखाड़ पाएगा लोल। अबे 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 अरे भाई बंदा तगड़ा है, मार रहा है। रुको थोड़ा सा दिमाग लगा के खेलने दो। कवर ले रखा है। एक और बंदा उधर फाइट कर रहा है, उधर गोली चला रहा है। यार इसको पीछे से डैमेज मिलने लगा, ये इसका टीममेट था और ये जैसे ही बाहर निकला मैंने इसको नॉक कर दिया। इसका टीममेट ही है लोल, इसको भी डैमेज देना पड़ेगा, ये इसका टीममेट ही है। नहीं तो भाई वो मेरे को शॉट थोड़ी लेता। टीममेट बुला लिया इतना जल्दी वो भी। भाई ये बंदा ग्लूवॉल लगा के नीचे तो नहीं चला गया। अब मेरे को भाई थोड़ा सा रिलैक्सेशन हो करके देखना पड़ेगा। यार बम भी उतनी दूर तक नहीं गया, क्या डैमेज मिल रहा होगा? नहीं। अब मेरे को चुपचाप से देखना पड़ेगा भाई कि किधर है ये। इसने कंफ्यूज कर दिया। अगर मैं बाहर निकला क्या पता ये नीचे वीचे चला गया हो तब। गोली तो उधर ही चल रही है, रश करूं क्या? नहीं चुपचाप खड़े रहते हैं। अरे यार मेरे पास वो भी नहीं है यार, ड्रोन। ड्रोन रहता तो इसका लोकेशन मैं देख लेता। और वहां पे होने लगी फाइट भाई। अब तो थर्ड पार्टी करने के लिए हम अपन को आगे आना पड़ेगा। लोल ये वहीं पे था और इसने किसी और ने इसको किल कर दिया। और ये भी भाई बंदा पीरो है, देख रहे हो कैसे भाई लगा करके मस्त एकदम ग्लूवॉल छिप रहा है। लेकिन हमारे सामने पीरो नहीं हो तुम, निकलो पहली फुर्सत में। ओ भाई चलो भाई इसको भी मैंने किल कर दिया। और गाड़ी की आवाज आ रही है, I think कोई बंदा गाड़ी लेके आ रहा है, मेरे को आवाज आ रही है। हाँ भाई गाड़ी लेकर के आ रहा है भाई, ठोकर मत मारना। और ये रहा सामने, और ये ठोकर मारने की कोशिश कर रहा था और ये चलती गाड़ी से कूद गया। क्या बेटे गुंडा बनोगे तुम मेरे सामने? लो मुंह पे तुम्हारे ग्लूवॉल लगा दिया। अब बोल, अब बोल ना मच्छर चोर। अबे रुक जा भाई, अरे बोला था रुकने को तो ये सच में रुक गया। अच्छा बेटा था यार, मेरा बात मानता है भाई। इसको नॉक कर दिया, अब इसको भी फिनिश कर दिया और 8 किल हो गए मेरे। अब भी कोई बचा है? अब भी कोई गाड़ी लेके आएगा? हैं गुंडा बन रहे हो तुम लोग, गाड़ी से उड़ाने की कोशिश कर रहे हो ताकि सबूत मिट जाए, कानून को पता न चले कि यहाँ पे गोलियां चली है, सीधे एक्सीडेंट का नाम दे दोगे।
तो भाई यहाँ पे मेरे पास AR की ज़्यादा गोली है, AR की गोलियाँ निकाल करके MP5 की गोलियाँ उठा लेते हैं। MP5 close range में बहुत काम आ रहा है। अब चलते हैं आगे की तरफ, बंदे देखते हैं। अब जोन आ रहा है, जोन में तो बंदे होंगे नहीं, और होंगे तो पता चल जाएगा। और यहाँ पे रिवाइव देने की कोशिश चल रही है। लोल यार मैं पहुंच पाऊंगा? अगर मेरे पास तलवार होती ना, डिंग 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 करके मैं पहुंच जाता, बट तलवार नहीं है यार, गड़बड़ हो गया। ये बंदा मेरे को लग रहा है रिवाइव दे देगा, रिवाइव दे देगा भाई, मत दो यार, मैं आ रहा हूँ, वेट कर लो मेरा। लोल चलो अच्छा रिवाइव देने दो, इसको हवा में ही किल कर देंगे। बट दिक्कत ये है कि जोन के बाहर वो बंदे उतरेंगे और जोन तो यहीं पे बना हुआ है पास ही में। लो इसने रिवाइव दे दिया, चलो हम भी भागते हैं जोन में। लेकिन ये पीछे से अटैक नहीं करे, पीछे आ रहा है क्या? हाँ भाई ये पीछे से आ रहा है। लोल पहले इसको डैमेज देता हूँ। लोल मेरे पलटते ही इसने मेरे को डैमेज दे दिया। अच्छा हुआ मैं सही टाइम पे पलटा। क्या बेटे अब बोल, अब बोल, अब बोल ना भाई, बहुत तेजी से भाग रहा है ये, इसको डैमेज मिला तगड़ा वाला। यार कितनी तेजी से भागोगे, रुक जाओ भाई, ये कहाँ भाग रहा है? लोल अब यहाँ पे ये गायब हो गया, किधर जा सकता है? अब इसने मेरे को कर दिया कंफ्यूज भाई। कहाँ? ये देखो ये घर में है, नहीं ये दूसरा बंदा है भाई। वो बंदा कहाँ चला गया? क्या ये वही था? यार कमेंट करके बताओ, मैं तो भूल ही गया, नजरों का धोखा हो रहा है मेरे साथ। खैर कोई बात नहीं, किल से मतलब है, किल मिल गया। मेरे को नहीं लग रहा है कि ये वही था, वो वाला बंदा कोई और था भाई। खैर कोई बात नहीं, अगर होगा तो आस ही पास में होगा। और जिनको रिवाइव मिला है वो तो भाई आज वो आगे आगे होंगे मेरे ख्याल से। चलो इसमें लूट करते हैं, इसके अंदर देखो पहले है क्या। अब बंदे सिर्फ और सिर्फ बचे हैं 10। अरे यार सिर्फ और सिर्फ 10 क्या बोल रहा हूँ, रिवाइव मिल गया उनको। चलो 4S scope इसमें लगा हुआ है और पीछे वहीं पे हो रही है फाइट। देखा मैंने बोला था ना वहां पे बंदा है, मेरे को लग रहा है वो उस घर में जा करके छिप गया था। लोल कोई बात नहीं, इसको पहले किल करेंगे। ये देखो ये रहा, दो बंदे आपस में फाइट कर रहे हैं। ऊपर उसने फेंक दिया भाई ज़ॉम्बीज वाला पॉइजन बम, और ये मस्त वाला मैंने फेंका, लेकिन वो बंदा भाग चुका है। इसको जोन में तो नहीं आने देंगे, अगर ये जोन में आ गया तो मेरे लिए मैच फंस जाएगा। इसको हवे में ही, अच्छा जोन के अंदर ही किल करना पड़ेगा। और यहाँ पे दो बंदे आपस में फाइट कर रहे हैं, मैंने डैमेज दिया, थर्ड पार्टी करने की कोशिश करता हूँ, शायद मेरे को किल मिल जाए और इसी चक्कर में मैं दोनों को किल कर पाऊँ। यार उसने किल कर दिया, उसकी पेटी पड़ी है, मैं चुप करके देखता हूँ। पेटी तो वो लूटने आएगा पक्का, वो जैसे ही पेटी लूटने आएगा हम लोग उसको किल कर देंगे। आ जाओ बेटे पेटी लूटने, वो आ चुका है I think. पेटी लूट रहा है क्या? यहाँ पे आसपास में कोई नहीं है। हाँ वो पेटी लूट रहा है। चलो भाई इसको शॉट लेते हैं, ये तगड़ा वाला डैमेज, और इसने फिर से ग्लू वॉल लगा लिया, वो भी डबल डबल ग्लू वॉल। अबे यार कितना ग्लू वॉल लगाओगे, हमको आना पड़ेगा आगे। लेकिन मैं आगे जा करके मैं फंस जाऊंगा, पीछे ही चलते हैं क्योंकि जोन आ रहा है, इसको तो जोन के अंदर आना ही पड़ेगा। निकल जल्दी निकल भाई, अरे निकल भाई, क्या कर रहा है भाई? अरे जोन में ही फिनिश हो जाएगा क्या, किल नहीं देगा क्या मेरे को?
भाई बहुत चालाकी कर रहा है ये बंदा। अबे इधर से डैमेज मिलने लगा, लोल, उसका फायदा उठाएगा वो। पहले इसको फिनिश करते हैं जल्दी से। चलो भाई इसको नॉक कर दिया मैं पूरा का पूरा। वो बंदा भी आ चुका है, इसको भी हम लोग तगड़ा वाला डैमेज और हेड लगा यहाँ पे, ये भी नॉक। इसको पहले फिनिश करते हैं और वो रिवाइव ले रहा है भाई, ये ले ये ले, रिवाइव लेगा, लो गया। अबे ये क्या था, ये ग्लिच था क्या, ये कैसे उड़ गया भाई? और इतनी जल्दी इसकी हीलिंग्स भी कवर हो गई भाई साहब। इसने मशरूम भी नहीं खाया तब भी इसकी हीलिंग्स कवर हो गई, गजब बेइज्जती है।